हेलो दोस्तों स्वागत है आपका तयारी कर लो शेनल पे मैं है नवाब आज की वीडियो में बात करेंगे बिहार STET एक्जाम की जैसा कि 28 जन्वरी को ये एक्जाम हुआ था और पेपर लीक होने के बज़े से ये एक्जाम कैंसिल हो गया था अब उसी एक्जाम की एक्जामिनेशन डेट आई हुई है कब है और एडमिट कार्ड कब से निकलेंगे बिलकुल इस पर शर्चा करेंगे तो बिहार STET बिहार सेकेंडरी टीचर इलिजिबिल्टी टेस्ट जो की कंड़क्ट कराता है BSEB बिहार स्कूल इक्जामिनेशन बोर्ड तो दोस्तों ये जो पहले पेपर होता था इसमें दो पेपर होते थे पेपर फर्स्ट और पेपर सेकेंड अभी भी इसमें दो ही पेपर हैं पेपर फर्स्ट और सेकेंड लेकिन जो इसमें में चेंजिस आया हुआ है जैसा कि 28 जन्वरी को जो एक्जाम हुआ था वो आफ लाइन हुआ था और जो अभी जो नई एक्जाम डेट आई है इसमें जो एक्जाम होगा वो क्रोना वाइरस के चलते आनलाइन एक्जाम होगा तो ये बहुत बड़ा चेंज़िस हुआ है भीहार STTE के एक्जाम में कि जो ऑफलाइन एक्जाम होता था अब उसे ऑनलाइन एक्जाम में कनवर्ड कर दिया गया है तो अगर आप लोग अभी तक किसी भी ऑनलाइन एक्जाम में नहीं बैठे हैं तो इससे पहले आप उसके म ले सकते हैं BSTET जो recruit किया हुआ है जो ये exam होने वाला है वो 9 से 10 secondary school के teacher की भरती के लिए है और 11 से 12 higher secondary school teacher की भरती के लिए है तो ये जो exam होगा ये 9 से 10 और 11 से 12 school की भरती के लिए होगा इसमें जो teacher पढ़ाते हैं उनकी भरती के लिए recruit किया जा रहा है जो की BSEB दोरा conduct कराया जाएगा जो 28 जनवरी को BSTET exam हुआ था बिहार STET तो वो हो तो गया था और answer की भी आ गयी थी लेकिन दूसरे दिन जब exam के दूसरे दिन पता चला कि इसमें paper leak हो गया है तो उस वज़ा से जो BSEB है बिहार की जो board है उसने इस exam को cancel कर दिया था रद कर दिया था अब वही exam reschedule हुआ है जो की जिसकी जो date है नई date जो है वो है 9 सितंबर से लेकर के 21 सितंबर तक ये exam होने वाली है तो कई सारे सेंटरों में ये exam होगी और दो-दो पालियों में जो exam होती है वो होगी और इसमें जैसा कि अभी मैंने बताया है कि पहले यही exam offline होता था लेकिन अब यही exam online होगा admit card की बात करें तो BSTET exam का जो admit card है वो 25 अगस्त से issue होने वाला है तो आप 25 अगस्त से इसका admit card download कर सकते हैं download करने के लिए आपको BSTET की official website पे जाकर के ही download करना पड़ेगा और बिहार STET की जो website है official website वो है bsebstet2019.in आप इस पर जाकर के अपना admit card या फिर और जो detail है बिहार STET exam से related आप वहां से उससे download कर सकते हैं और इस बात का खयाल रखिएगा कि ये exam online होने वाला है अपना center शूज कर लें कहां आपका center गया हुआ है और अगर आपने अभी तक online exam नहीं दिया है तो उसकी preparation start कर दें तो आपके पास बहुत सारा समय मिल गया था जो लोग जो पिछला exam हुआ था 28 जनवरी अगर उसमें अच्छा score नहीं कर पाए है तो उनके लिए एक मौका ही है तो आप इसमें अच्छा सा score करें और अपने आपको prove करें तो जितने भी लोग ये exam दे रहे हैं उन सभी दोस्तों को उन सभी लोगों को all the best और उमीद करता हूँ आपका exam अच्छा जाएगा